चलिए तो बिहार सिविल कोर्ट पियून का प्रीवियस ईयर प्रश्न सॉल्व में जो सत्रह सात दो हज़ार सोलह में पूछा गया था। तो पहले मैं जीके का जो है उसको सॉल्व करता हूँ। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है कि मेक इन इंडिया अभियान शुरू किया गया था। मेक इन इंडिया अभियान शुरू हुआ, कब शुरू हुआ? तो मेक इन इंडिया अभियान आपको 25 सितंबर 2014 को शुरू हुआ, ऑप्शन नंबर बी। 25 सितंबर 2014 को शुरू हुआ, ऑप्शन नंबर बी। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। ऋग्वेद में किस जानवर को अघन्य घोषित किया गया है? ऋग्वेद में किस जानवर को अघन्य घोषित किया गया है? तो आपको भेड़, गाय, घोड़ा, बकरी, तो इसमें से आपका ऑप्शन होगा कि गाय को, ऑप्शन नंबर बी, गाय को अघन्य घोषित किया गया है। अघन्य मतलब जो इसको मारा न जाए, नहीं मारने योग्य घोषित किया गया है। अगले क्वेश्चन सवाल पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, पंद्रह जनवरी 2015 तक आरबीआई द्वारा संशोधित रेपो दर की स्थिति क्या थी? स्थिति क्या थी? तो स्थिति इसकी थी ऑप्शन नंबर बी सात पॉइंट सात five percent, seven point seven five percent था। अगली क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चार, जीरो फ्ले फ्लेथिया जीरोफ्लेथिया रोग किसकी कमी से होता है? जीरोफ्लेथिया रोग विटामिन ए की कमी से होता है। Xerophthalmia option number C, vitamin A की कमी से जीरोफ्लेथिया रोग होता है। अब चलते हैं विटामिन के की कमी से रक्त थक्का नहीं जमता। विटामिन के की कमी से रक्त थक्का नहीं जमता। विटामिन सी से एस्कॉर्बिक रोग होता है। विटामिन सी से एस्कॉर्बिक रोग होता है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच, किस देश को चीनी का कटोरा कहा जाता है? क्वेश्चन नंबर पाँच, किस देश को चीनी का कटोरा कहा जाता है? क्यूबा को चीनी का कटोरा कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए, क्यूबा को चीनी का कटोरा कहा जाता है। क्यूबा को चीनी का कटोरा कहा जाता है। अगले क्वेश्चन सिक्स पर, कील अनुपस्थित होता है किसमें? तो कील अनुपस्थित होता है बत्तख में। ऑप्शन नंबर बी, कील किसमें उपस्थित होता है? बत्तख में। Option number B, option number B. संविधान का कौन सा अनुच्छेद मुख्यमंत्री के कर्तव्य को परिभाषित करता है? क्वेश्चन नंबर सात, संविधान का कौन सा अनुच्छेद मुख्यमंत्री के कर्तव्य को परिभाषित करता है? तो आपका क्वेश्चन आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद एक सौ सड़सठ। ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद एक सौ सड़सठ।
अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ। निम्नलिखित में से कौन सबसे तेज मेमोरी है? निम्नलिखित में से कौन सबसे तेज मेमोरी है? तो option D cache memory. Option D कौन? Cache memory. अगले क्वेश्चन नाइन पर चलते हैं। निम्नलिखित में कौन हमारे शरीर के अंदर नहीं बनता है? नौ नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन हमारे शरीर के अंदर नहीं बनता है? तो नहीं बनता है कौन? तो विटामिन ए नहीं बनता है, प्रोटीन बनता है हमारे शरीर के अंदर, एंजाइम बनता है, हार्मोन बनता है, लेकिन विटामिन ए नहीं बनता हमारे शरीर के अंदर, इसलिए ऑप्शन ए हो जाएगा आपका आंसर। विटामिन ए हमारे शरीर के अंदर नहीं बनता, आपका आपका आंसर ए हो जाएगा। आगे क्वेश्चन नंबर टेन पर चलते हैं। निम्नलिखित में से किस ग्रह के पास उपग्रह नहीं है? निम्नलिखित में से किस ग्रह के पास उपग्रह नहीं है? तो आप जानते हैं दो ऐसे ग्रह है जिसके पास उपग्रह नहीं है, बुध और शुक्र, जिसमें से आपका आंसर हो जाएगा डी शुक्र। शुक्र के पास कोई भी उपग्रह नहीं है। ऑप्शन नंबर डी शुक्र के पास कोई उपग्रह नहीं है। अगले ग्यारह नंबर क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्नलिखित में से किससे किसने अप्रैल 2014 में बांग्लादेश में आयोजित भारत और श्रीलंका के बीच आए सीसी विश्व टी ट्वेंटी फाइनल में श्रीलंका टीम कप्तानी की? तो इसका जवाब आपका हो जाएगा option number A Kumar Sangakkara ने। कुमार संगकारा ने, कुमार संगकारा ने। ऑप्शन नंबर आपका ए कुमार संगकारा ने। अगले सवाल नंबर ट्वेल्व पर चलते हैं, बारह पर चलते हैं। भारतीय रेल का कौन सा जोन सबसे छोटा जोन है? तो आपका कोलकाता मेट्रो सबसे छोटा जोन है। कोलकाता मेट्रो सबसे छोटा जोन है। Option number C Kolkata metro सबसे छोटा जोन है। अगले सवाल पर चलता हूँ।
किताब चलेगा अगर आप कम से कम मेरे यहाँ जितना बच्चे रहते उतना तो देगा सब जगह
Question number thirteen, question number thirteen कहता है कि क्वार्टर का कायांतरित रूप क्या है?
इसकी जो सब बच्चे तभी
क्वार्टर का कायांतरित रूप है, क्वार्टर का कायांतरित रूप है, क्वार्टर का कायांतरित रूप क्या है? तो क्वार्टर का कायांतरित रूप बालू पत्थर है। क्वार्टर का कायांतरित रूप बालू पत्थर है। ऑप्शन नंबर सी। अरिहंत एक है, चौदह नंबर क्वेश्चन, अरिहंत एक है, तो ऑप्शन नंबर डी परमाणु शक्ति से संचालित बैलिस्टिक मिसाइल है, पनडुब्बी है। परमाणु शक्ति से संचालित बैलिस्टिक मिसाइल पनडुब्बी है।
आपका ऑप्शन नंबर डी। अगले क्वेश्चन 15 पर, निम्नलिखित में कौन 2014 में भारतीय रिजर्व बैंक के डिप्टी गवर्नर के रूप में शामिल हुए? कौन हुए? तो ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर हो जाएगा, एस एस मुद्रा ने शामिल हुआ। कौन? एस एस मुद्रा ने शामिल हुआ। अगले क्वेश्चन 16 पर चलते हैं। निम्नलिखित भारत की निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी कपास की खेती के लिए उपयुक्त है? तो कपास की खेती काली मिट्टी में होती है और काली मिट्टी का दूसरा नाम रेगुर की मिट्टी है। तो काली मिट्टी की दूसरी नाम रेगुर की मिट्टी है। तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा आपका, रेगुर की मिट्टी में कपास की खेती होती है। अगले क्वेश्चन सत्रह पर चलते हैं। 2015 का सातवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन रूस के किस शहर में आयोजित किया गया था? 2015 का सातवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन रूस के किस शहर में संयोजित किया गया था? तो ऑप्शन नंबर डी आपका ऊफा में संयोजित किया गया था। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अठारह, निम्नलिखित में कौन पादप हार्मोन है? पादप हार्मोन जो पादप से निकलता है, उत्सर्जित करता है, जैसे तो इसमें इंसुलिन तो आप जानते हैं कि शरीर के अंदर जो मानव में पाया जाता है, तो ये मानव रहित हार्मोन है। थायरॉक्सिन भी हमारे शरीर से निकलता है, ये एस्ट्रोजन ये भी हमारे शरीर से निकलता है, लेकिन जिब्रेलिन ऑप्शन नंबर सी आपका जो आंसर है जिब्रेलिन, यह पौधा पादप हार्मोन है, ये पौधे इसको उत्सर्जित करते हैं, तो ये पादप हार्मोन है। कौन? जिब्रेलिन, ऑप्शन नंबर सी। अगला उन्नीस नंबर, इंडिया विंस फ्रीडम किस किनका आत्मकथा है? इंडिया विंस फ्रीडम किनका आत्मकथा है? तो इंडिया विंस फ्रीडम आपका option number C Abul Kalam Azad की क्या है? आत्मकथा है। अबुल कलाम आज़ाद की आत्मकथा है। अगले क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी बीस पर चलते हैं। निम्नलिखित में से किस देश का संविधान अलिखित है? किस देश का संविधान अलिखित है? कुछ लिखा उखा हुआ नहीं है, वहाँ के व्यक्ति इतने समझदार हैं कि खुद अपने आप संविधान को लागू कर लेते हैं, समझ लेते हैं अपने आप को। तो यूके का संविधान option number D UK Britain का संविधान अलिखित संविधान है। अब अगली क्वेश्चन आई, आपका क्वेश्चन बहुत हार्ड नहीं होता है सिविल कोर्ट के एग्जाम में। इक्कीस नंबर क्वेश्चन पर चलते हैं। सरोद में कितने तार होते हैं? सरोद जो बजाया जाता है उसमें कितने तार होते हैं? उसके तार से आवाज़ निकाली जाती है तो उसमें कितने तार होते हैं? तो आपका ऑप्शन नंबर बी सात तार होते हैं। ऑप्शन नंबर बी सात तार होते हैं सरोद में। अगले क्वेश्चन ट्वेंटी टू पर चलते हैं। ल्यूमेन इकाई है, तो ल्यूमेन इकाई किसका है? ज्योति फ्लक्स का। ऑप्शन नंबर डी ल्यूमेन इकाई है ज्योति फ्लक्स का। ऑप्शन नंबर डी। तेईसवें क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की पीठ स्थित है। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय की पीठ स्थित है तो कहाँ स्थित है? ऑप्शन नंबर डी जबलपुर में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी जबलपुर में स्थित है। शुष्क बर्फ कुछ नहीं बल्कि खाली स्थान है, क्या है? तो ऑप्शन नंबर डी ठोस कार्बन डाइऑक्साइड है। शुष्क बर्फ आपका ठोस कार्बन डाइऑक्साइड। अगला 25 नंबर क्वेश्चन है, अब अविस्मरणीय गीत वंदे मातरम लिखा गया है, किनके द्वारा लिखा गया है? अब विस्मरणीय गीत वंदे मातरम किसके द्वारा लिखा गया है? तो आप जानते हैं बंकिम चंद्र चटर्जी और ऑप्शन नंबर सी बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा लिखा गया है। अब आपका जीके का क्वेश्चन क्वेश्चन लास्ट होता है। अब इसके बाद यहाँ से मैथ का क्वेश्चन को सॉल्यूशन करेंगे। चलिए तो मैथ के क्वेश्चन पर चलता हूँ। चलिए मैथ का क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। 25 नंबर क्वेश्चन है मैथ का कि यदि संख्या को स्वयं के दो पांचवें भाग से जोड़ा जाता है तो प्राप्त प्राप्त मान 455 है, तो संख्या क्या है? तो इसको निकालने का क्या मान एक्स का था, यदि किसी संख्या को स्वयं के, तो माना कि संख्या एक्स है, कथा है स्वयं के दो के पांचवें भाग जोड़ा जाता है तो वह संख्या कितना हो जाता है? जोड़ दिए संख्या में 455 हो जाता है। तो कथा संख्या ज्ञात करें तो अब निकाल लीजिएगा यहाँ से, आप क्या करिएगा, ये एलसीएम यहाँ निकाल के उसके बाद आपको हल कर लेना है। तो आपका आंसर आ जाएगा कितना? आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी 325। आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी 325। ठीक है, अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 कहता है रूट सिक्स प्लस वन के होल स्क्वायर बराबर what plus two root six. तो इसको क्या करेंगे, पहले ए प्लस बी के होल स्क्वायर में तोड़ लेंगे तो इतना के स्क्वायर हो जाएगा, A square plus two A B plus B square पर तोड़ करके अब बाकी हल कर लेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा कितना, ऑप्शन नंबर ए सात। कैसे करके दिखा देते हैं, video लंबा हो जाएगा। तो पहले A square plus B square plus two A B, तो इस पर तोड़ेंगे इसको तो क्या होगा, सिक्स के स्क्वायर तो सिक्स हो जाएगा, वन के स्क्वायर तो वन हो जाएगा, और फिर इधर two x A A B होता है तो टू रूट सिक्स हो गया। अब बराबर कितना था, what plus two root six. तो अब ई उधर जाएगा तो ई इधर आएगा तो कट जाएगा, रूट सिक्स से रूट सिक्स और टू रूट सिक्स आई छः एक सात हो जाएगा, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सात। आपका answer option number A. Question number अट्ठाईस पर चलते हैं। सात लड़कों का शरीर का वजन सत्तर के जी, चौंसठ के जी और पचपन के जी, इक्यासी के जी, पचास, पैंतालीस के जी, छिहत्तर के जी, बानवे के जी है। तो सभी सातों लड़कों का औसत वजन क्या होगा? तो औसत वजन निकालने का है टोटल को जोड़ देना है, सत्तर प्लस चौंसठ प्लस डॉट डॉट जितना है सबको जोड़ करके। अब कितना अंक है दिया हुआ, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात लड़का से कहा है तो सात से भाग देना है, आपका आंसर उनहत्तर आ जाएगा। उनहत्तर किलोग्राम ऑप्शन नंबर ए, उनहत्तर kilogram option number A. Question number उनतीस पर चलते हैं। चार बैग और बारह परसों का मूल्य पंद्रह सौ बीस है, तो दस बैग और कितना तीस परसों का मूल्य क्या होगा? तो इसका निकालने का सबसे आसान तरीका क्या है कि चार और बारह, चार प्लस बारह का दे दिया है पंद्रह सौ बीस रुपया, तो कहता है दस और तीस बैग का मूल्य क्या होगा वाट। तो क्या करते हैं, यहाँ से ये कितना अधिक है, तो अढ़ाई गुना अधिक है, दिख रहा है चार दूनी आठ और फिर दो जोड़ेंगे तो कितना दस हो जाता है, तो बारह दूनी चौबीस और छः तीस हो जाता है, तो कितना गुना अधिक है, टू पॉइंट पाँच गुना अधिक है। तो टू पॉइंट पाँच से पंद्रह सौ में गुना कर देंगे, हो उतना ही अधिक हो जाएगा, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा, option number, option number C आपका आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी आंसर आ जाएगा अड़तीस सौ। अगले क्वेश्चन तीस पर चलते हैं। समानांतर चतुर्भुज के कोनों में से एक कोण पैंतीस डिग्री है। समानांतर चतुर्भुज के सबसे बड़े कोण और सबसे छोटे कोण के दुगने का योग क्या होगा? करा एक समानांतर चतुर्भुज है, समानांतर चतुर्भुज, समानांतर चतुर्भुज का आमने सामने का कोण बराबर होता है, तो कह रहा है एक कोण कितना है, पैंतीस है, तो ये पैंतीस तो ये भी पैंतीस, तो बाकी बचा कितना, पैंतीस पैंतीस सत्तर, बाकी चारों कोणों का एक तीन, तीन सौ साठ होता है, तो बाकी कोण कितना बचा, ए एक सौ पैंतालीस डिग्री बचा, ए भी एक सौ पैंतालीस। तो कह रहा है यहाँ सबसे बड़े कोण, सबसे बड़े कोण एक सौ पैंतालीस, और कहता है सबसे छोटे कोण के दुगना, तो सबसे छोटा कोण कितना है, पैंतीस है, अक्का दुगना जोड़ने पर योग क्या होगा, तो ये हो जाएगा एक सौ पैंतालीस प्लस सत्तर बराबर कितना हो जाएगा, दो सौ पंद्रह डिग्री।
दो सौ पंद्रह डिग्री, ऑप्शन नंबर बी दो सौ पंद्रह डिग्री हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर इकतीस पर चलते हैं। एक वर्ग का क्षेत्रफल दो सौ छप्पन वर्ग सेंटीमीटर है तो उसका परिमाप का दुगना का मान क्या होगा? परिमाप के दुगना का मान क्या होगा? तो आप जानते हैं पहले कि वर्ग का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है। वर्ग का क्षेत्रफल बराबर भुजा स्क्वायर होता है। तो आप निकालेंगे दो सौ छप्पन कितना का वर्ग है तो सोलह का। तो कहा एक भुजा अगर सोलह है तो चार भुजा कितना होगा? तो सोलह गुनी चार। आप जानते हैं परिमाप बराबर फोर गुना भुजा होता है, फोर गुना भुजा तो सोलह गुने चार। और फिर कहता है इसका दुगना क्या होगा? तो सोलह चौका चौंसठ हो जाएगा, दो से गुना और कर देंगे तो एक सौ अट्ठाईस हो जाएगा। इसलिए आपका ऑप्शन नंबर, आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, आपका ऑप्शन नंबर डी हो। बत्तीस नंबर क्वेश्चन पर चलते हैं। बहुत आराम आराम क्वेश्चन पूछता है, बहुत कुछ हार्ड क्वेश्चन नहीं, आप जितना क्वेश्चन रहता है उतना में फुल में फुल नंबर ला सकते हैं, इतना आराम क्वेश्चन रहता है। मैं तो एक भी आप नहीं छोड़ सकते हैं जितना आराम से आराम आराम क्वेश्चन है। पहला एक क्वेश्चन है बत्तीस नंबर कि छः लड़के एक काम को बयालीस घंटे में पूरा कर सकते हैं, तो चौदह लड़के उसी काम को कितना घंटे में पूरा करेंगे? तो छः लड़का का है तो छः गुना बयालीस का छः लड़के किसी काम को बयालीस घंटे में पूरा कर सकता है, तो चौदह लड़का किसी काम को एक्स काम को कितना दिन में पूरा करेगा? तो इसको बयालीस चौथी या बयालीस होती है अठारह, एक्स बराबर कितना दिन में? अठारह दिन में। आपका ऑप्शन नंबर ए। क्वेश्चन बहुत इजी है। अगला क्वेश्चन तैंतीस नंबर है, राम ने एक वस्तु बिरासी सौ रुपये में खरीदा और उसे पैंतीस परसेंट की लाभ पर बेच दिया, तो उस राशि से उसने एक और वस्तु खरीदी और बीस परसेंट की नुकसान पर बेच दिया, तो कुल लाभ या हानि क्या होगा? तो क्या करना है आपको, कह रहा है कि आठ सौ बेरासी, बेरासी सौ में लिया तो कितना पैंतीस परसेंट की लाभ पर बेचा, पैंतीस परसेंट के मतलब एक सौ पैंतीस बटा सौ, और फिर कहा कि उतना सामान जो लिया उसमें क्या किया, बीस परसेंट की हानि पर बेच दिया, तो अस्सी बटा, आपको अस्सी बटा सौ कर देनी है, आंसर आ जाएगा। फिर कहते हैं जो जितना इतना निकाल लेना उसके बाद जो आंसर आएगा उसमें से आपको इतना के हल करने के बाद जो भी आएगा उसमें से आपको फिर क्या करना है, मान लीजिए एक्स कुछ भी आ गया उसमें से आपको करा बीस परसेंट की हानि तो अस्सी बटा सौ कर लेना है, और उसके बाद क्या करना है, इसको काट छाट के दोनों के अगर माइनस कर देंगे, इतना आया इससे आया जितना और इससे आया जितना, दोनों को माइनस कर देंगे तो आपका, आपका जवाब आएगा लाभ होगा छः सौ छप्पन रुपये का, ऑप्शन नंबर बी। अगले चौंतीस नंबर क्वेश्चन, ये सब तो आप आराम से कर सकते हैं। सेवन के स्क्वायर प्लस इतना इतना जोड़ घटाव करना आपको बस क्लियर हो जाएगा।
इस इतना को हल करने पर आपका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए एक सौ सतासी। आप लोग हल कर लीजिएगा। आपका अगले क्वेश्चन क्वेश्चन पैंतीस पर चलते हैं। कहता है चार पैंतालीस तेईस को एक पूर्ण वर्ग बनाने के लिए जोड़ी जाने वाली सबसे छोटी संख्या क्या है? तो इसको क्या करेंगे, वर्गमूल निकालने के लिए आप जानते होंगे पहले से, तो वर्गमूल आपको निकाल देना है। और वर्गमूल में जहाँ से लगेगा उसे एक बार ज़्यादा लगाना है। छः छः छत्तीस, छः जुट के बारह हो गया। फिर जितना बार में लगेगा उसे एक अधिक बार में लगाना है आपको। एक, अब दोनों अंक उतरेगा, एक अधिक बार में लगाएंगे और जितना अधिक होगा इस संख्या से जितना अधिक होगा तो कितना अधिक होगा, 101 अधिक होगा। इसलिए आपका ऑप्शन नंबर ए 101 अधिक होगा, वही जोड़ा जाने पर वो संख्या पूर्ण वर्ग वर्ग बन जाएगी। चलिए क्वेश्चन नंबर 36 पर चलते हैं। एक विद्यालय में विद्यार्थियों की कुल संख्या इकतीस हजार सात सौ है। यदि विद्यालय में लड़कों और लड़कियों का अनुपात इतना अनुपात इतना है, सात सौ तैंतालीस अनुपात आठ सौ बयालीस है, तो विद्यालय में लड़कियों की कुल संख्या क्या है? तो कहेगा जितना टोटल देल है तो टोटल के तुलना टोटल से, तो इकतीस सात सौ के तुलना ये दोनों के जोड़ देंगे तो कितना आएगा, उतना से, तो कितना से जोड़ देंगे तो पंद्रह सौ पचासी आ जाएगा। अब पंद्रह सौ पचासी और उसके बाद क्या कहा है, लड़कियों की संख्या क्या है, तो लड़कियों से गुना लड़कियां कितना है, तो लड़कियां कितना है आठ सौ बयालीस से गुना कर देंगे और काट छाट कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। तो आपका आंसर ऑप्शन नंबर सी सोलह हज़ार आठ सौ चालीस हो जाएगा। चलिए अब अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतीस पर। निम्नलिखित भिन्नों में से कौन दूसरी सबसे छोटा भिन्न है? तो दूसरा सबसे छोटा भिन्न है, तो सबको हल कर करके निकाल लेंगे। तो इसका कितना होगा, छः पच्चीस तीस पॉइंट सिक्स, एक नंबर का इसका कितना होगा साठ, ग्यारह पच्चीस पचपन, पाँच, फिर पाँच पाँच कुछ कुछ होगा। अगला कितना होगा सत्तर, तो अठारह तिया चौवन, अठारह चौक बहत्तर, अठारह तिया चौवन इतना होगा। और ये अगला कितना होगा पचास, तो सोलह तिया अड़तालीस इतना होगा। तो ऐसी करके आप अगला और फिर दूसरा सबसे छोटा भिन्न कौन होगा जो निकाल लें। आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सात बटा अठारह। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अब क्वेश्चन नंबर थर्टी एट पर चलते हैं। तो का मत के मतलब गुना होता है, तो तीन बटा चार गुना पाँच बटा छः गुना सात बटा दस और गुना सोलह चौंसठ। अब काट छाट कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। तो आपका आंसर ऑप्शन नंबर बी आ जाएगा, सात सौ अट्ठाईस। चलिए अगले क्वेश्चन पर, अगले क्वेश्चन थर्टी नाइन पर कहता है यदि एक संख्या के वर्ग में बीस के क्यूब को घटाया जाता है तो प्राप्त संख्या इतना है, तो संख्या क्या है? क्या किसी संख्या की तो कोई संख्या एक्स है उसके स्क्वायर में वर्ग में कितना बीस के क्यूब को घटाया जाता है तो संख्या कितना है? चार सौ तैतालीस सौ इक्कीस है, तो संख्या क्या है? फिर आप हल करिए, यहाँ से आपका आंसर एक सौ एक आ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, पावर अक्षरों को कितने तरीके से तरीके से व्यक्त किया जा सकता है? तो इसका देखो डायरेक्ट क्या करना है आपको, सिक्स गुना फाइव गुना छः अक्षर है, सिक्स गुना फाइव गुना फोर गुना थ्री गुना टू गुना वन करेंगे तो आपका इतना को गुना करने पर ऑप्शन नंबर बी सात सौ बीस आंसर आपका आ जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। चलिए आराम क्वेश्चन है, अब काकर के इस समय काकर क्रिया की कोई आवश्यकता नहीं, आराम से हल करिएगा। आपका आंसर एक नंबर ऑप्शन आएगा छप्पन हजार नौ सौ चौंतीस। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, बयालीस नंबर पर। बयालीस नंबर पर चलते हैं, यदि किसी संख्या के वर्ग में वर्ग में से नौ के स्क्वायर को घटाया जाता है तो प्राप्त संख्या इतना प्राप्त होता है। तो क्या करेंगे, किसी संख्या के तो एक्स के वर्ग में से नौ के स्क्वायर को घटाया जाता है तो संख्या पाँच सौ चौवालीस प्राप्त होता है। फिर आप हल करिए, संख्या निकल जाएगी, आपका आंसर ऑप्शन नंबर ए पच्चीस आएगा। इसे भी तैंतालीस नंबर क्वेश्चन पर चलते हैं, आराम सा क्वेश्चन है। तीन सौ चौबीस का स्क्वायर कितना होता है? तो अठारह, अठारह हो गया तो पॉइंट अठारह और एक सौ इक्कीस ग्यारह तो वन पॉइंट वन गुने छः सौ छिहत्तर कितना के होता है तो छब्बीस का तो टू पॉइंट सिक्स और एक सौ उनहत्तर तेरह का वन पॉइंट थ्री। ठीक है, तो इसको अब दशमलव से ख़त्म दो मरते में, और फिर अठारह दूनी छत्तीस, अब छत्तीस तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी थ्री पूर्णांक थ्री बट्टा इलेवन। चलिए अगला क्वेश्चन चौवालीस नंबर पर चलते हैं। तो यही नाइन्टी एट के गुना टू हंड्रेड वन फोर से गुना करना है, तो इसका गुना करना कितना आसान है। पहले तो आठ चौक बत्तीस, इकाई अंक दो होगा, इकाई अंक दो होगा तो पहले ई और ये तो छट गया, उसके बाद तो आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगले क्वेश्चन है कि वाट का कितना परसेंट इतना है। चलिए पैंतालीस नंबर क्वेश्चन पर चलते हैं। तो ये भी आराम है, आसान है बनाना। वाट का कितना परसेंट, परसेंट के मतलब बट्टा सौ बराबर उन्नीस कितना है, सॉरी नाइन फोर पॉइंट फाइव है। बस आप हल हल कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी छः सौ तीस। ऑप्शन चलिए इसको इसको क्या करना है, छियालीस नंबर क्वेश्चन पर आएंगे। छियालीस नंबर है, कहता है फिर तो इकसठ गुने नब्बे अट्ठाईस बटा सिक्सटी फोर आप सॉल्व करिएगा तो आंसर आ जाएगा आपको ऑप्शन नंबर डी अड़सठ जीरो एट। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपका है कि एक बस चौदह सौ अट्ठासी किलोमीटर की दूरी 24 घंटे में तय करती है तो बस की औसत चाल क्या होता है, एवरेज चाल बराबर क्या होगा। अगले क्वेश्चन सैंतालीस नंबर पर आते हैं। तो इसको क्या है, चाल निकालना है तो चाल बराबर दूरी बटा समय, तो दूरी कितना है, तो दूरी आपका चौदह अट्ठासी है बटा चौबीस। अगर इसको काटिएगा तो आपको आंसर बासठ किलोमीटर प्रति घंटा आएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला क्वेश्चन अड़तालीस नंबर, इसको निकालना पहले दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज निकालने का सूत्र है फोर इंटू फोर और प्लस फोर के स्क्वायर बटा हंड्रेड। तो अब इससे निकल गया कितना, सॉरी फोर प्लस फोर। जब इतना को सोल्व करिएगा तो एट पॉइंट वन सिक्स आ जाएगा। अब इसको निकालना है तो कितना, अठारह डबल जीरो गुने एट पॉइंट वन फोर करके सौ करिएगा हंड्रेड, बाकी सोल्व करिएगा तो ऑप्शन नंबर डी आपको आंसर आ जाएगा। चलिए आगे उनचास नंबर क्वेश्चन पर चलते हैं। एक लड़की और एक लड़का किसी बर, की वर्तमान आयु का अनुपात पाँच अनुपात चार है। चार वर्ष बाद वर्ष पहले लड़का की आयु चौबीस वर्ष थी तो पाँच वर्ष बाद लड़की की आयु क्या होगा। पहले बोल रहा है ये दोनों का वर्तमान आयु, तो वर्तमान आयु का अनुपात पाँच अनुपात चार। फिर कहता है चार वर्ष पहले, चार वर्ष पहले का, चार वर्ष पहले था कितना, चौबीस वर्ष का था। तो हम एज को वर्तमान कर लेते हैं, तो चार वर्ष पहले की बात कर रहा था, दोनों से जुटेगा तो चार चार आठ वर्ष जुट जाएगा तो कितना हो जाएगा, बत्तीस वर्ष हो जाएगा। जब इसको पूरा सोल्व करिएगा तो आपका आंसर आएगा बी नंबर चालीस वर्ष। इसको तो पचास नंबर क्वेश्चन को आप सोल्व करके बता सकते हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा डी नंबर। चलिए आगे इंग्लिश वाले क्वेश्चन पर चलते हैं। उसके बाद पहले हिंदी का क्वेश्चन सोल्व करा लेते हैं।
निम्नलिखित में से प्रत्येक विकल्पों में से बेमेल का चयन करिए। बेमेल छिहत्तर नंबर क्वेश्चन पर आइए। शरीर, अधि, दैहिक, मानसिक। तो क्या है? शरीर, दैहिक और मानसिक एक चीज़ है, लेकिन ये क्या है? ऑप्शन नंबर बी, ये जो कि आपका राइट आंसर हुआ, ये गलत अलग चीज़ है, बेमोल के निकालें। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, सतहत्तर नंबर। मस्तक, सिर, शीश और शीर्ष। कहता है मस्तक, सिर और शीश ये शरीर का भाग है, लेकिन शीर्ष के मतलब सबसे ऊपर होता है, इसलिए आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगले क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कठिनाई, जटिलता, खेद और समस्या। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर, कठिन तो कठिनाई, जटिलता और समस्या एक चीज़ है, लेकिन खेद एक अलग चीज़ है, तो ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी चलेंगे उनासी पर, तो स्वर्ण, स्वर्ण पर्यायवाची को निम्नलिखित शब्दों को पर्यायवाची को छाटें, तो स्वर्ण को आप क्या कहते हैं? तो ब्रह्मांड नहीं कहते हैं, यमलोक नहीं कहते हैं, नरक नहीं कहते हैं, धौ कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अस्सी नंबर, भागीरथी, किसको भागीरथी कहते हैं? तो भागीरथी गंगा नदी को भागीरथी कहते हैं, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। रात्रि, रात्रि इक्यासी नंबर, रात्रि का पर्यायवाची शब्द क्या है? तो रात्रि का ऑप्शन नंबर सी विभारी, विभावरी आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगले बिरासी नंबर क्वेश्चन पर चलते हैं। निम्नलिखित में कौन भाषा संस्कृत भाषा का अपभ्रंश है? तो अवधि, अवधि कौन भाषा का अपभ्रंश है? संस्कृत भाषा का अवधि, इसलिए आपका option number A right answer हो जाएगा। Option number A right answer हो जाएगा। Option number A right answer हो जाएगा। अगली बात है तिरासी नंबर क्वेश्चन, रामचरितमानस किस भाषा में लिखी गई है? रामचरितमानस किस भाषा में लिखी गई है? तो अवधी भाषा में लिखी गई है। किसमें? अवधी भाषा में लिखी गई है। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। नील गाय में कौन सा समास है? नील गाय में ऑप्शन नंबर ए कर, कर्मधारय समास है। अगला क्वेश्चन पर चलते हैं। चार पाई पर चार बिछा दीजिए, चादर बिछा दीजिए, वाक्य में से में से पर कौन सा कारक? तो इसमें से पचासी नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाएगा, अपादान कारक है इसमें। छ वर्ण किसके योग से बना है? क और स से मिलकर छ बनता है। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। नीचे दिए गए शब्दों में से सही संधि का विकल्प चुनिए। अगला चलते हैं सतासी नंबर, तो उन्नति कौन सा संधि है? तो व्यंजन संधि है, ऑप्शन नंबर ए। अगला चलते हैं अठासी, तो आपका रेखांकित कौन सा संधि है? तो ऑप्शन नंबर ए दीर्घ संधि है। संसार, संसार, संसार में कौन सा संधि है? ऑप्शन नंबर सी व्यंजन संधि है। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगला नब्बे नंबर क्वेश्चन है, दशानन कौन सा समास है? तो दशानन आपका बहुव्रीहि समास के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन इक्यानवे नंबर, पीताम्बर कौन सा समास है? तो भी ये भी बहुव्रीहि समास है। नहीं सॉरी, नहीं सही, इक्यानवे नंबर बहुव्रीहि समास है। यथाशक्ति, यथाशक्ति में कौन सा समास है? यथाशक्ति में अव्ययी भाव समास है। ऑप्शन नंबर ए अव्ययी भाव समास है। अगला तिरानवे, अंधे के हाथ बटेर लगना का मतलब है कि भाग्य से कोई वस्तु मिल जाना। ऑप्शन नंबर सी, भाग से कोई वस्तु मिल जाना। हथेली पर सरसों नहीं जमना, हथेली पर सरसों नहीं जमना। ऑप्शन नंबर डी, काम के लिए समय चाहिए, जब चाहो तब काम नहीं आती। चौरानवे का ऑप्शन नंबर डी। पंचानवे, निन्यानवे के फेरा में रहना, निन्यानवे के फेरा में रहना मतलब किसी के चक्कर में पड़ना। ऑप्शन नंबर सी, किसी के चक्कर में पड़ना। छियानवे, छियानवे नंबर है कि हिंदी का प्रथम महाकाव्य कौन सा है? प्रथम महाकाव्य कौन सा है? तो Prithviraj Raso, option number A, Prithviraj Raso, option number A. संतानवे, तितली किसकी रचना है? तितली किसकी रचना है? तो जयशंकर प्रसाद की रचना है तितली, जयशंकर प्रसाद की रचना है तितली, ऑप्शन नंबर ए। अंठानवे, निम्नलिखित में से सबसे पहले अपनी आत्मकथा हिंदी में किसने लिखी? अपने आत्मकथा हिंदी में किसने लिखी? तो राजेंद्र प्रसाद ने, राजेंद्र प्रसाद ने, ऑप्शन नंबर ए। अगला निन्यानवे नंबर क्वेश्चन कि अबल, अबला जीवन हाय तुम्हारी यही कहानी, आंचल में है दूध और आंख में पानी, उपयुक्त पंक्तियां किस काव्य से ली गई है? तो उपयुक्त, उपयुक्त पंक्तियां यशोधरा से ली गई है। ऑप्शन नंबर ए। कबीर की भाषा थी, कबीर की भाषा साधु कड़ी थी, ऑप्शन नंबर ए। तो आपका क्वेश्चन लास्ट होता है और इंग्लिश का क्वेश्चन जो है बाद में हम देख लेंगे, उसको होगा सॉल्यूशन कर देंगे, ठीक है। तब तक ये video को लास्ट तक देखिए और अगले video का इंतज़ार करिए, आपको मिलेगा। और इसका अगर आप pdf चाहते हैं तो इसका comment सेक्शन में बोलिए और डिस्क्रिप्शन में आप video, pdf का लिंक इसको डाल देंगे, वहाँ से आप जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा।
पैसा।